गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, मैं नेहा मेरे new channel the miracle astro 24 में आप सभी दर्शकों का हार्दिक स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, जैसा कि हम सब जानते हैं कल Surya grahan है, तो Surya grahan में ग्रहों का प्रभाव कैसा रहेगा, किस तरह रहेगा, किस राशियों पर क्या प्रभाव पड़ेगा, यह सब तो आपको पता ही होगा, पर कुछ विशेष सावधानियां भी रखनी है और कुछ उपाय भी करना है कल Surya grahan के दिन में। तो आइए पूरी जानकारी लेते हैं हम कि कल का Surya grahan किस तरह और कैस तरह देखा जाएगा, कितने बजे से कितने बजे तक रहेगा और कौन सी राशियों को सावधान रहना चाहिए और किस राशियों को विशेष ध्यान रखना होगा और कौन-कौन से उपाय, दान, स्नान आदि महत्वपूर्ण हैं। तो आइए शुरू करते हैं। कल Surya grahan पड़ रहा है 21 जून को और यह साल का पहला Surya grahan होगा। 21 जून को लगने वाला Surya grahan रिंग ऑफ फायर की तरह लगेगा। यह ग्रहण पूर्ण ग्रहण है। रिंग ऑफ फायर का यह नज़ारा कुछ सेकंड से लेकर 12 मिनट तक देखा जाएगा। ज्योतिष दृष्टि से देखा जाए तो इस ग्रहण का सूतक काल माना जाएगा। वहीं इस ग्रहण का प्रभाव भी लोगों पर पड़ेगा। इस ग्रहण का सूतक 12 घंटे पहले लग जाएगा। सूतक काल 20 जून की रात नौ बज के सोलह मिनट से शुरू हो जाएगा और Surya grahan का मध्य बारह बजकर दस मिनट दोपहर पर होगा। ग्रहण काल सुबह नौ बजकर सोलह मिनट से दोपहर तीन बजकर चार मिनट तक रहेगा। सारे समय भारत के मानक समय अनुसार हैं। इस बार Surya grahan दो नक्षत्रों में लगेगा। प्रारंभ मृगशिरा नक्षत्र से और अंत आर्द्रा नक्षत्र में होगा। दोनों नक्षत्र स्वामी क्रमशः मंगल और राहु हैं। दोनों क्रूर संज्ञक नक्षत्र होने के नाते पूरे विश्व में हलचल मचाएगा। मेष, सिंह, कन्या और मकर राशि वालों पर ग्रहण अशुभ प्रभाव नहीं डालेगा, जबकि वृषभ, मिथुन, कर्क, तुला, वृश्चिक, धनु, कुंभ और मीन राशि वाले लोगों को सावधान रहना चाहिए। इसमें मिथुन राशि वालों को विशेष ध्यान रखना होगा। कंकण आकृति ग्रहण होने के साथ ही यह ग्रहण रविवार को होने से और प्रभावी हो गया। इस Surya grahan के दौरान स्नान, दान और मंत्र का जाप करने से विशेष फलदायी होगा। ग्रहण में क्या करें, क्या ना करें। Surya grahan में ग्रहण से चार पहर बारह घंटे पूर्व भोजन कर ले। बूढ़े, बालक, रोगी और गर्भवती महिला डेढ़ पहर साढ़े चार घंटे पूर्व तक खा सकते हैं। ग्रहण के कुप्रभाव से वे खाने पीने की वस्तुएं दूषित ना हो, इसलिए सभी खाद्य पदार्थों, पीने के जल में तुलसी का पत्ता और कुश डाल दें। ग्रहण के बाद नया भोजन बना लेना चाहिए। संभव हो तो ग्रहण के पश्चात घर में रखा सारा पानी बदल दे। ग्रहण के समय पहने हुए एवं स्पर्श किए हुए वस्त्र आदि अशुद्ध माने जाते हैं, अतः ग्रहण पूरा होते ही पहने हुए कपड़ों सहित स्नान कर लेना चाहिए। ग्रहण से 30 मिनट पूर्व गंगा जल छिड़क के शुद्धिकरण कर लें। ग्रहण काल प्रारंभ होने के पूर्व घर के ईशान कोण में गाय का घी का चार बाती वाला दीपक प्रज्वल-, प्रज्वलित करें एवं घर के हर कमरे में कपूर का धूप कर दे। ग्रहण काल उस देवता के लिए संकट का काल है उस समय वह ग्रह, ग्रह पीड़ा में होते हैं। अतः उस समय भगवान नाम जप, कीर्तन, ओमकार का जप आदि करने से संबंधित ग्रहों एवं जातक दोनों के लिए हितकारी होता है। सो I hope आप लोग को समझ आ गया होगा। तो आ, नियम कर लीजिएगा और तुलसी पत्ता डालना खाना पे ना भूले और जो उपाय इसमें बताया गया है वो उपाय कर लीजिएगा तो आपको ग्रहण काल का पूर्ण प्रभाव मिलेगा और शुभ प्रभाव मिलेगा। Radhe Radhe. Thank you so much.